हेलो एवरीवन, तो आप में से काफ़ी लोग इस समय कंपटीशन के एग्ज़ाम के महत्व को समझते होंगे, चाहे वो किसी भी फील्ड का कंपटीशन एग्ज़ाम क्यों ना हो, चाहे वो अपने आप को प्रूव करने का एग्ज़ाम क्यों ना हो, चाहे वो यूपीएससी का एग्ज़ाम क्यों ना हो, चाहे वो JEE का एग्ज़ाम क्यों ना हो, चाहे वो नीट का एग्ज़ाम क्यों ना हो। जब हम कंपटीशन के दौर से गुजरते हैं, जब हम उस फेज को पार करते हैं, तो उस फेज में हमारे सामने बहुत हेक्टिक चीज़ें आती हैं, बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं, बहुत सारे स्ट्रगल्स आते हैं। कभी-कभी तो ऐसा लगता है कि मानो हम जिस चीज़ को पाने के लिए इतना मेहनत कर रहे हैं, इतना जदोहद कर रहे हैं, वो चीज़ मिलेगी या नहीं मिलेगी। कभी-कभी तो खुद से ये सवाल करने पे हम विवश हो जाते हैं कि क्या जिस पड़ाव पर हम आके अपने आप को देख रहे हैं उस पड़ाव से हम नीचे जाएंगे या ऊपर आएंगे। तो इन तमाम चीज़ों को मिलाकर एक एस्पिरेंट की कहानी दिखाकर टीवीएफ ने जो भौकाल मचाया है, उसके अंदर कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट चीजें, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट लर्निंग मैं आपको बताने वाला हूं जिसको हर स्टूडेंट किसी भी टायर का हो, किसी भी टायर की तैयारी कर रहा हो, अपने आप में अपने अंदर इसको इंसर्ट कर सकता है। तो TVF Aspirants से जो जो लर्निंग मुझे लगती है बेस्ट रहेगी JEE और नीट वाले बच्चों के लिए, उन्हें मैं आज देने वाला हूं। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग इस वीडियो को देखने के बाद इन पॉइंट्स को नोट करेंगे और कभी भी इन वीडियो, इन पॉइंट्स को अपने सामने से नहीं हटाएंगे। प्लस जितना ज़्यादा हो सके आप इन वीडियोस को शेयर करें ताकि हमारे और भी जितने भाई और बहन हैं उनको ये चीज़ पता चले कि कंपटीशन का जो फेज होता है वो फेज चैलेंजिंग तो है, लेकिन अपने आप में सेटिस्फाइंग भी है। जो सबसे पहला पॉइंट है वह है be the tortoise not the hare, यानी ये जो ऐसा रेस है, ये एक ऐसा रेस है जहां पर जो जितना ज्यादा एनर्जी समय से पहले खत्म कर देगा वो उतना जल्दी ही हार जाएगा। यहां पर आपको अस्थाई रहना है, आपको काम रहना है, आपको पेशेंस रखना है और धीरे-धीरे इस सफर का मजा लेना है। बहुत आराम से आपको इस सफर को आगे बढ़ाना है। देखिए जो कंपटीशन का दौर है ये एक जर्नी है। जो तैयारी कर रहे हो, जो आपके पास दो महीने, छह महीने, एक साल, दो साल है, एक जर्नी है। इस जर्नी का मजा लीजिए। जैसे वादियों में आप जाते हैं तो क्या आपको लगता है कि वादियों में जाने के बाद तो तुरंत एक ही दिन में मजा ले लेते हैं? नहीं, आप एक्सप्लोर करते हैं, रुकते हैं, ठहरते हैं। ठहराव लाइए अपने अंदर, चीजों को समझिए। जल्दीबाजी में लिया गया फैसला, जल्दीबाजी में लिया गया पढ़ाई या जल्दी जल्दी कोई कोचिंग, जल्दी जल्दी कोई किताब खत्म करना बहादुरी नहीं है। इस चीज को समझिए। आपको कछुआ बनकर इस मैराथन, इस जिंदगी के इस कंपटीशन के दौर को धीरे धीरे करके आगे बढ़ना है। खरगोश की तरह दौड़कर एक दो दिन में अपनी एनर्जी नहीं खत्म करनी है। चीजों को समझना है, धीरे धीरे कर कर आगे बढ़ना है।
Fear and frustrations are the fellow passengers of this journey. अब ये बहुत बड़ी बात है जो ये एक लर्निंग एक लाइन में निकल के आता है हमारे सामने। जब भी हम सभी लोग तैयारी करते हैं तो मोटिवेशन की अपूर्व कमी रहती है हमारे पास, हम डिस्ट्रैक्टेड रहते हैं, हम डरते रहते हैं कि अगर हमारा एग्जाम में नहीं हुआ तो क्या होगा, अगर हमारा JEE/NEET नहीं निकला तो क्या होगा। हम फ्रस्ट्रेट होते रहते हैं। जब हम पढ़ते हैं कोई क्वेश्चन हमसे नहीं बनता तो हम फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, हमें लगता है यार अब कैसे होगा ये सवाल। तो जब ये दौर चलता है ना, इस दौर में बहुत अलग-अलग चुनौतियां हमारे सामने आती हैं, लेकिन आपको ये समझ के रखना है कि आपके फेलो पैसेंजर्स हैं, आपके साथ बैठे तो जरूर हैं, लेकिन आपका इनसे दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं है। आप अपनी जर्नी को आगे रखिए, इनसे बातचीत मत करिए। तो हमेशा मोटिवेटेड रहने के लिए आपको समझना पड़ेगा कि जिस तरह हम बोलते हैं ना कि अगर आपने कोई भी एक चीज़ लिया है तो उस चीज़ का रिस्क भी ज़्यादा है, प्रॉफिट भी ज़्यादा है, रिस्क भी ज़्यादा है, प्रॉफिट भी ज़्यादा है। तो हर मनुष्य हर चीज़ का एक लिमिटेशंस भी है, एक एडवांटेज भी है, एक डिसएडवांटेज भी है। तो जब हम इस कंपटीशन के दौर पर अपने कैरियर को बिल्ड करते हुए होते हैं, जब हम अपने आप को निखार रहे हुए होते हैं, उस समय हमारे सामने फ्रस्ट्रेशंस भी आएंगे, डर भी आएगा, डीमोटिवेशन भी आएगा, कंप-, अपने आप को हम कंपेयर करेंगे, हर एक एक तरह की चीज़ें आती हैं। लेकिन इन सारी चीज़ों को हमें अपना फेलो पैसेंजर बना के अपनी जर्नी पर फोकस करना है। तीसरा पॉइंट है पॉजिटिव अप्रोच। अब पॉजिटिव अप्रोच तो दुनिया के हर एक एक पड़ाव में आप जब भी कोई काम करेंगे आपको चाहिए। हम में से कितने लोग हैं जो आज डरते हैं, जो सोचते हैं कि भैया हम कोई भी चीज कैसे करें, जिनको डर लगता है कि हम कहीं फेल हो गए, जिनको डर लगता है कि हम प्रॉब्लम नहीं कर पा रहे, जिनको डर लगता है कि हम किसी भी चीज को कैसे पढ़े, जिनको डर लगता है किसी भी सब्जेक्ट को नहीं आने पे, ये डर तभी जाएगा जब अपने दिमाग में, अपने माइंडसेट में आप पॉजिटिव अप्रोच रखोगे। किसी भी काम को करने के लिए, किसी भी काम में निपुण होने के लिए, किसी भी काम को समझने के लिए हमें अपने माइंड को पहले सिखाना होता है। हमें अपने माइंड से बार-बार ये बताना होता है कि तुम ये काम कर सकते हो, तुमसे ये काम हो सकता है। तो सबसे पहले किसी भी काम में अगर हमें महारत हासिल करनी है तो हमें पॉजिटिव अप्रोच रखना होगा, अपने माइंड को हमें समझाना होगा कि मेरे माइंड तुम ये चीज़ कर सकते हो। कोई चीज़ है, कोई चीज़ पढ़ रहे हो, कोई चीज़ कर रहे हो, किसी चीज़ में बिलीविंग पावर लाने के लिए आपको सबसे पहले पॉजिटिव अप्रोच रखना पड़ेगा। आपको हमेशा अपने आप को एक कदम आगे रख के ही काम करना पड़ेगा। तो पॉजिटिव अप्रोच लाइफ में बहुत जरूरी है। चौथा पॉइंट है प्लान बी, और एक ऐसी चीज है जिसको हमें हमेशा से प्रायोरिटाइज करना चाहिए, जिसको हमेशा हमें देखना चाहिए। देखिए, हमेशा लाइफ में जिन्होंने प्लान बी लेके चला है वो काफ़ी अच्छा किए हैं, इस बात में कोई दो राय नहीं है। प्लान बी में JEE अगर नहीं निकलता है, नीट नहीं निकलता है, तो हमारा प्लान बी क्या होगा? क्या हम एंटरप्रेन्योरशिप करेंगे, क्या हम स्टार्टअप खोलेंगे, क्या हम बिजनेस कंसल्टेंसी प्रोवाइड करेंगे, या क्या हम किसी प्राइवेट कॉलेज में जाएंगे, क्या हम किसी और के एग्जाम दे रहे हैं। तो एक्चुअल में प्लान बी आपने पहले से बना रखा है। जो भी यहाँ पे बच्चे हैं वो क्या करते हैं, अगर वो JEE की तैयारी कर रहे हैं तो अलग-अलग प्राइवेट इंस्टीट्यूट के फॉर्म जरूर भरे रहते हैं, जहां तक मुझे लगता है। तो एक्चुअल में आपके लिए यही प्लान बी है जिसको आप सोच रहे हैं, क्योंकि एट स्टार्टिंग प्रेजेंट एज में आपके पास, जब हम यूपीएससी की बात करते हैं तो हमारे पास एक एक्सपोजर आता है कि चलो हमारे पास एक डिग्री है जिससे हम प्लान बी में कहीं भी घुस सकते हैं। आपके लिए प्लान बी क्या है कि आपका पहला फोकस प्लान ए होना चाहिए, आपका बिग ड्रीम यानी आईआईटी या एनआईटी पे या फिर आपका एमबीबीएस जो भी आपके नीट का पहले। लेकिन अगर नहीं हुआ तो आपका प्लान बी होना चाहिए कि मुझे किस प्राइवेट कॉलेज में जाना है, कौन से और एग्जामिनेशंस देने हैं। प्लान बी आपको धैर्य देता है, प्लान बी आपको सपोर्ट सिस्टम देता है, प्लान बी आपको स्टॉप लॉस देता है, टूटने से आपको रोकता है। तो प्लान बी की भी बहुत जरूरत है, आप प्लान बी जरूर बना के रखें। जो फिफ्थ पॉइंट है वो जिंदगी का एक ऐसा एग्जाम्पल है, लाइफ का एक ऐसा कड़ा सत्य है जो सत्य कई बार हमें फॉलो अप होते हुए नहीं दिखाई देंगे। अब इस कड़े सत्य में कई लोग अलग-अलग तरीके से बिखर जाते हैं, कई लोग अलग-अलग तरीके से टूट जाते हैं। जो सबसे पहला हमारी एज ग्रुप में आता है that is girlfriend boyfriend relation. आप में से कई लोगों को यह समझ में आता होगा कि डिस्ट्रैक्शंस में सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्शंस ये है, फिर डिस्ट्रैक्शंस में आपके मोबाइल डिस्ट्रैक्शंस हैं, फिर डिस्ट्रैक्शंस में आपके अलग-अलग तरीके की चीजें आती हैं जिनको आप डिस्ट्रैक्शन का रूप दे सकते हैं। अब डिस्ट्रैक्शंस के अंदर मैंने ये पॉइंट क्यों ऐड किया है, balance your life and career. इसका मतलब होता है कि आपको सामंजस्य बैठा के रखना है। अगर आपका कोई रिलेशनशिप है, मैं ये नहीं कहता हूं कि आप रिलेशनशिप में अगर पड़ गए हो तो उस, उस रिलेशनशिप को आपको तोड़ देना चाहिए या उस रिलेशन को आपको स्पॉइल कर देना चाहिए। समय दीजिए रिलेशंस को, बोलिए कि पहले पढ़ाई फिर कैरियर के बाद हम इस चीज को आगे कर सकते हैं। आप समय कम देना स्टार्ट करिए या अपने आप को उसी टायर में शिफ्ट करने की कोशिश करिए। तो कोई भी रिलेशंस पे वक्त दीजिए। कई बच्चे माता-पिता से बात नहीं करते, अपने घर वालों से बात नहीं करते हैं। जिंदगी में बहुत कुछ अचीव तो कर लोगे, लेकिन अगर परिवार नहीं रहेगा उस चीज़ का जॉय कैसे पाओगे? आप पैसे बहुत कमा लोगे, आप लाइफ में एक बहुत अच्छा मुकाम पा जाओगे, आप आईआईटी में ए I R one ला दोगे, जब तक वो आपके साथ वाला कोई नहीं रहेगा तब तक आप इंजॉय किसके साथ करोगे? तो जिंदगी में बैलेंस नाम का शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपका कैरियर है और आपको लगता है कि जिस दिन मेरा कैरियर के बीच में मेरा love life, distractions life, family life आने लगी, उस दिन आप बैलेंस की ओर बढ़ें।
आप कोई भी रिलेशंस खत्म ना करें, मेरा ये आपसे राय है। और अगर आप पढ़ चुके हैं किसी रिलेशनशिप में तो ज्वाय लीजिए, लेकिन एक बैलेंस के रूप में, एक सपोर्ट के रूप में, एक सिस्टम के रूप में। तो मुझे बताइएगा आपको ये टॉप फाइव लर्निंग कैसे लगी। और अगर आप अनअकैडमी प्लस पर अभी नहीं है तो आप मेरे प्रोफाइल विजिट करके ये कोड यूज करके T A R G T मेरी सारी की सारी मेंटरिंग पा सकते हैं। प्लस पर आपका स्वागत रहेगा। अनअकैडमी के जानदार सीरीज कैसी लगी आपको मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद।